ओम शांति। अव्यक्तवाणी की डेट है ट्वेंटी थर्ड मार्च 1981 और मुरली का टाइटल है फर्स्ट या एयरकन्डीशन में जाने का सहज साधन। आज बाप दादा सब बच्चों की सूरत में विशेष एक बात देख रहे हैं, वह कौन सी है? हर एक के चेहरे पर प्योरिटी की ब्यूटी कहाँ तक आई है, अर्थात पवित्रता के महानता की चमक कहाँ तक दिखाई देती है। जैसे शरीर की ब्यूटी में मस्तक, नयन, मुख आदि सब देखते हैं, वैसे प्योरिटी की ब्यूटी में बाप दादा मस्तक में संकल्प की रेखाएं अर्थात स्मृति शक्ति, नयनों में आत्मिक वृत्ति की दृष्टि, मुख पर महान आत्मा बनने की खुशी की मुस्कान, वाणी में सदा महान बन महान बनाने के बोल, सिर पर पवित्रता की निशानी, लाइट का ताज, ऐसा चमकता हुआ चेहरा हरेक का बाप दादा देख रहे थे। आज वतन में प्योरिटी की कंपटीशन थी। आप सबका नंबर कितना होगा यह जानते हो? फर्स्ट, सेकंड, थर्ड प्राइज होती है। आप सबको कौन सी प्राइज मिली? फर्स्ट प्राइज के अधिकारी वह बच्चे बनते हैं जिन्हों की पांचों ही बातें संपन्न होंगी। एक लाइट का ताज, उस ताज में भी जिसका ताज फुल सर्किल में है, जैसे चंद्रमा का भी पूरा सर्कल होता है, कब अधूरा होता है तो किन्हों का आधा था, किसका पूरा था, और किन्हों का तो लकीर मात्र था, जिसको कहेंगे नाम मात्र। तो पहला नंबर अर्थात फर्स्ट प्राइज वाले फुल लाइट के ताजदारी। दूसरा, जैसे मस्तक में तिलक चमकता है वैसे भाई भाई की स्मृति अर्थात आत्मिक स्मृति की निशानी मस्तक बीच बिंदी चमक रही थी। तीसरा, नयनों में रूहानियत की चमक, रूहानी नज़र, जिस्म को देखते हुए न देख रूह को देखने के अभ्यास की चमक थी, रूहानी प्रेम की झलक थी। होठों पर प्रभु प्राप्ति आत्मा और परमात्मा के महान मिलन की और सर्व प्राप्तियों की मुस्कान थी। चेहरे पर माता पिता और श्रेष्ठ परिवार से बिछुड़े हुए कल्प बाद मिलने के सुख की लाली थी। बाप भी लाल, आत्मा भी लाल, घर भी लाल और बाप के भी बने तो लाल हो गए। कितने प्रकार की लाली हो गई। ऐसी पांचों ही रेखाएं संपूर्ण स्वरूप वाले फर्स्ट प्राइज में है। अब इसके आधार पर सोचो, फर्स्ट प्राइज हंड्रेड पांचों की पांचों ही रेखा में है।
सेकंड प्राइज वाले सेवेंटी, थर्ड प्राइज वाले थर्टी। अब बताओ आप कौन हो? सेकंड प्राइज वाले, उसमें भी नंबर वार मेजोरिटी थे, फर्स्ट और थर्ड में कम थे। थर्टी से फिफ्टी के अंदर मेजोरिटी थे। कहेंगे उसको भी सेकंड में, लेकिन पीछे। फर्स्ट क्लास वालों में भी दो प्रकार के थे, एक जन्म से ही प्योरिटी के ब्यूटी की पांचों ही निशानियां जन्म सिद्ध अधिकार के रूप में प्राप्त किए हुए थे। प्राप्त करना नहीं पड़ा, लेकिन प्राप्त किया हुआ है। उन्हों के चेहरे पर पवित्रता के नॉलेज की रेखाएं नहीं हैं। निजी संस्कार नेचुरल लाइफ के संस्कार परिवर्तन करने की मेहनत नहीं, स्वप्न में भी संकल्प मात्र अपवित्रता का वार नहीं, अर्थात प्योरिटी की ब्यूटी में जरा भी महीन दाग नहीं। दूसरे जन्म से नॉलेज की लाइट और माइट के आधार पर सदा प्योरिटी की ब्यूटी वाले। अंतर यह रहा जो पहले वाले सुनाए उन्हों के लास्ट जन्म के पिछले संस्कार का भी दाग नहीं, इसीलिए पिछले जन्म के संस्कारों को मिटाने के मेहनत की रेखा नहीं। नॉलेज है कि पिछले जन्म का बोझ आत्मा पर है, लेकिन चौरासीवें जन्म के पास्ट का ड्रामा अनुसार अपवित्रता के संकल्प का अनुभव नहीं, इसीलिए यह भी लिफ्ट की गिफ्ट मिली हुई है। इसीलिए निजी संस्कार के रूप में सहज महान आत्मा है। ऐसे सहज योगी वैसे सहज पवित्र आत्मा। भी होली नहीं, वह है ही होली। उन्हों के लिए यह स्लोगन नहीं है कि बी होली, वह बने बनाए हैं। फर्स्ट प्राइज में भी नंबर वन, समझो एयर कंडीशन ग्रुप हो गया। फिर फर्स्ट क्लास, उन्हों का सिर्फ थोड़ा सा अंतर है, निजी संस्कार नहीं, संस्कार बनाना पड़ता है। अर्थात मर जीवे जन्म के आदि में निमित्त मात्र नॉलेज के आधार पर अटेंशन रखना पड़ा। जरा सी पुरुषार्थ की रेखाएं जन्म के आदि में दिखाई देती हैं, अभी नहीं, पहले आदि काल की बात है। एयर कंडीशन अर्थात बना बनाया था और फर्स्ट क्लास वाले ने आदि में स्वयं को बनाया, उसमें भी पुरुषार्थ सहज किया है। सहज पुरुषार्थ, तीव्र पुरुषार्थ, समर्थ पुरुषार्थ, लेकिन फिर भी पुरुषार्थ की रेखा है। यह प्योरिटी की बात चल रही है। प्योरिटी की सब्जेक्ट्स में वह बने बनाए और वह पुरुषार्थ की रेखा वाले हैं। बाकी टोटल सब सब्जेक्ट्स की बात अलग है, यह एक सब्जेक्ट्स की बात है। वह आठ रत्नों की माला और वह सौ में पहले नंबर। थर्ड क्लास तो इंडिया गवर्नमेंट भी कैंसिल प्रजा है।
कैंसल प्रजा है। थर्ड क्लास तो इंडिया गवर्नमेंट भी कैंसल प्रजा है। थर्ड क्लास वाले तो सतयुग की पहली नामी ग्रामी प्रजा है प्रजा है जो रॉयल फैमिली के संबंध में सदा रहेंगी। अंदर की प्रजा होंगी, बाहर की नहीं। अंदर वाले कनेक्शन में बहुत नज़दीक होंगे, लेकिन मर्तबे से पीछे होंगे। लक्ष्य तो एयर कंडीशन का है ना। फर्स्ट क्लास के अंतर से सेकंड क्लास को तो समझ गए होंगे। सेकंड क्लास से फर्स्ट एयरकन्डीशन में जाने का बहुत सहज साधन है। सिर्फ एक संकल्प का साधन है, वह एक संकल्प है मैं हूँ हूँ मैं हूँ ही ओरिजिनल पवित्र आत्मा। ओरिजिनल स्वरूप अपवित्र तो नहीं था ना। अनादि और आदि दोनों काल का ओरिजिनल स्वरूप पवित्र था। अपवित्रता तो आर्टिफिशियल है, रियल नहीं है। शूद्रों की देन है। शूद्रों की चीज़ ब्राह्मण कैसे यूज कर सकते हैं? सिर्फ यह एक संकल्प रखो, अनादि आदि रियल रूप पवित्र आत्मा हूँ। किसी को भी देखो तो उसका भी अनादि आदि रियल रूप देखो, स्वयं का भी औरों का भी। रियल को रियलाइज करो। लाल चश्मा लगाओ, स्मृति का चश्मा, वह चश्मा नहीं, मैं भी लाल वह भी लाल बाप भी लाल, तो लाल चश्मा हो गया ना। फिर लाल किले के ऊपर झंडा लहराएंगे। अभी मैदान तक कदम उठाया है, गवर्नमेंट की नज़र तक आए हो, फिर नज़र के बाद दिल पर आ जाएंगे। सबकी दिल से निकलेगा कि अगर है तो यही है। अभी यह आवाज़ फैला कि यह बड़ी संस्था है, बड़ा कार्य है। यह कार्य साधारण संस्था नहीं, नामी ग्रामियों की लिस्ट में है। अभी आपके मेहनत की प्रशंसा कर रहे हैं, फिर आपके परमात्मा मोहब्बत की महिमा करेंगे। अभी इक्यासी में यह किया है, बयासी में क्या करेंगे? यह भी अच्छा किया, बाप दादा खुश है। संगठन का स्वरूप विश्व के आगे एक वंडरफुल चित्र में रखा है। हम सब एक है। इसका झंडा लहराया। लोग समझते हैं कि हमने तो समझा यह ब्रह्मा कुमारियाँ गई की गई, कहाँ तक चलेंगी, लेकिन संगठन के नक्शे ने अनेक साधनों द्वारा, जैसे रेडियो, टीवी, अखबारें, नेताएं, इन सब के संपर्क द्वारा अभी यह आवाज़ है कि ब्रह्मा कुमारियाँ चढ़ती कला में अमर हैं, जाने वाली हैं।
लेकिन सभी को ले जाने वाली है। जो सबने तन मन धन लगाया, विश्व के कोने कोने के ब्राह्मण भावनाओं की मिट्टी दिल्ली में पड़ गई। यह भी शुभ भावनाओं की मिट्टी डालने की सेरेमनी हो गई। अपने राज्य की नींव को मजबूत किया, इसलिए कुछ फल निकला, कुछ निकलेगा। सब फल इकट्ठा नहीं निकलता है। इन उल्हना उल्हनों से बच गए। अब कोई उल्हना नहीं दे सकेगा कि बाहर की स्टेज पर कहाँ आते हो। लाल किले तक पहुँच गए तो उल्हना समाप्त हुआ। अपनी कमजोरी रही, आपका उल्हना नहीं रहा, इसीलिए सफलता मूर्त है और सदा रहेंगे। आगे और नया प्लान बनेगा। खर्चे का नहीं सोचो, खर्चा क्या किया, दस पैसे ही तो दिए। लोग तो मनोरंजन संगठन के लिए, संगठित प्रोग्राम्स के लिए कितना खर्चा जमा करते हैं और खर्च करते हैं। आप सबका तो दस पैसे या दस रुपये में काम हो गया। इतना बड़ा परिवार देखना और मिलना, यह भी स्नेह का सबूत देना। देखा, यूनिटी की खुशबू, सेवा के स्नेह की खुशबू, श्रीमत पर एवर रेडी रहने की खुशबू, उमंग, उत्साह और इन्वेंशन की खुशबू चारों ओर अच्छी फैलाई, बाप दादा के वतन तक पहुँची। अब सिर्फ एक खुशबू रह गई, वो कौन सी? भगवान के बच्चे यह खुशबू रह गई रह गई है। महान आत्माएँ हैं, यहाँ तक पहुँचे हो। आत्मिक बॉम्ब लगा है, लेकिन परमात्मा बॉम्ब नहीं लगा है। बाप आया है, बाप के यह बच्चे व साथी हैं। अब यह लास्ट झंडा लहराना है। भाषणों द्वारा, झांकियों में माइक द्वारा तो संदेश दिया, लेकिन अब सबके हृदय तक संदेश पहुँच जाए। समझा अभी क्या करना है? यह भी दिन आ जाएगा। सुनाया ना, विदेश से कोई ऐसे विशेष व्यक्ति लाएँगे तो यह भी हलचल मचेंगी। सब फर्स्ट क्लास प्योरिटी की ब्यूटी में आ जाए, सेकंड क्लास भी खत्म हो जाए तो यह भी दिन दूर नहीं होगा। सेकंड क्लास वाले को ब्यूटीफुल बनने के लिए मेहनत का मेकअप करना पड़ता। अभी यह भी छोड़ो, नेचुरल ब्यूटी में आ जाओ। कैसे देवताओं के संस्कारों में अपवित्रता की अविद्या है, वही ओरिजिनल संस्कार बनाओ तो विश्व के आगे प्योरिटी की ब्यूटी का रूहानी आकर्षण स्वरूप हो जाएगा। समझा? आज क्या कंपटीशन थी? फॉरेन ग्रुप तो बहुत जाने वाले हैं, एक जाना अनेकों को लाना है।
एक एक स्टार अपनी दुनिया बनाएंगे। यह चैतन्य सितारों की दुनिया है, इसलिए साइंस वाले आपके यादगार सितारों में दुनिया ढूंढ रहे हैं। अभी उन्हों को भी अपनी दुनिया में ले आओ तो मेहनत से बच जाए। उन्हों को अनुभव कराओ कि सितारों की दुनिया कौन सी है, जो आज भारत के बच्चों के साथ साथ विदेशियों की भी विशेष ज्ञान के पिकनिक की खातिरी कर रहे हैं। जो जाने वाला होता है उनको पिकनिक देते हैं ना, तो बाप दादा भी पार्टी दे रहे हैं। यह ज्ञान की पार्टी है। ऐसे प्योरिटी की ब्यूटी में नंबर वन, इम्प्योरिटी पर सदा विन करने वाले, प्योरिटी को निजी संस्कार बनाने वाले, सर्व संबंध का सुख एक बाप से सदा लेने वाले, एक में सारा संसार देने वाले, ऐसे सदा आशिकों को माशुक बाप का याद प्यार और नमस्ते। महायज्ञ में सभी ने बहुत अच्छी मेहनत की है। मेहनत का फल मिला ही मिल ही जाता है। आवाज़ बुलंद करने में खर्चा तो करना ही पड़ता। कोई नई इन्वेंशन निकालने में खर्चा लगता है, लेकिन उसकी सफलता के पीछे भी फल देती रहती है। कहाँ नाम वाला होता, कहाँ आवाज़ निकलता, कहाँ ब्राह्मण परिवार में वृद्धि होती। महायज्ञ के कारण गवर्नमेंट द्वारा जो सहयोग प्राप्त हुआ वह भी हमेशा के लिए उनके रिकॉर्ड में आ तो गया ना। जैसे रेलवे कनेक्शन का, जैसे रेलवे कंसेशन का हुआ तो यह भी रिकॉर्ड में आ गया। ऐसे गुप्त कई कार्य होते हैं। प्रेसिडेंट तक भी आवाज़ तो गया कि इतने सेवा केंद्रों से इतने लगन से आए हैं। यह भी प्रत्यक्ष फल है। जिन्होंने जो सेवा की बाप दादा रिजल्ट से संतुष्ट हैं, इसलिए मेहनत की मुबारक हो। सेवाधारी भाई बहनों से हर एक अपने को कोटों में को को में भी को ऐसी श्रेष्ठ आत्मा समझते हो। सेवा की लॉटरी मिलना यह भी एक भाग्य की लकीर है। यह सेवा सेवा नहीं है, लेकिन प्रत्यक्ष मेवा है। एक होता है ताज़ा फ्रूट, एक होता है सूखा फ्रूट। यह कौन सा फल है? यह प्रत्यक्ष भाग्य का फल है। अभी अभी करो, अभी अभी खाओ। भविष्य में जमा होता ही है, लेकिन भविष्य से भी पहले प्रत्यक्ष फल होता है। वायुमंडल के सहयोग की छत्रछाया कितना सहज श्रेष्ठ बनाती है। साथ साथ पुरानी दुनिया के आवाज़ और नज़र से दूर हो जाते हो। नौकरी के बजाय यज्ञ सेवा, घर की सेवा हो जाती है। नौकरी की टोकरी भी तो उतर जाती है ना। सेवा का ताज धारण हो जाता है। नौकरी की टोकरी तो मजबूरी से उठा रहे हो, दिल से नहीं, डायरेक्शन है तो कर रहे हो। तो इस सेवा से कितने फायदे हो जाते हैं।
संग कितना श्रेष्ठ मिल जाता, सागर का कंठा और सदा ज्ञान की चर्चा, बाप और सेवा के सिवाय और कुछ नहीं। यह मदद है ना, तो कितना भाग्य है। माताएं क्या समझती है, बना बनाया भाग्य हथेली पर आ जाता है। कैसे कृष्ण के चित्र में स्वर्ग हथेली पर है, तो संगम पर भाग्य का गोला हाथ में है। इतने भाग्यवान हो। यह सेवा अभी साधारण बात लगती, लेकिन यह साधारण नहीं है। यह वंडरफुल लकीर है। जितना समय यह लॉटरी मिलती है, इसी लॉटरी को अविनाशी बना सकते हो। ऐसे अभ्यासी बन जाओ जो कहाँ भी रहते यहाँ जैसी स्थिति बना सको। यहाँ सहज योगी की अनुभूति होती है ना, मेहनत समाप्त हो जाती तो ही समाज सहयोग का अनुभव परंपरा चलाते रहो। संगम युग में परंपरा, मधुबन में यह अनुभव छोड़ के नहीं जाना, लेकिन साथ ले जाना। ऐसे कई कहते हैं मधुबन से नीचे उतरे तो मीटर भी नीचे उतर गया। ऐसे नहीं करना, इसी अभ्यास का लाभ लो। सेवा करते हुए भी सहज योगी की स्थिति पर अटेंशन रखो। ऐसे नहीं सिर्फ कर्मणा सेवा में बिजी हो जाओ। कर्मणा के साथ साथ मनसा स्थिति भी सदा श्रेष्ठ रहे, तब सेवा का फायदा है। शक्तियाँ भी अच्छी स्नेही है, अथक है। बाहों में दर्द तो नहीं पड़ता? बाप दादा स्नेह से पाँव और बाहें दबा रहे हैं, स्नेह ही पाँव दबाना है। अच्छा, मधुबन में सेवा का बीज डाला, अर्थात सदा के लिए श्रेष्ठ कर्म का फल बोया। अभी मुरली का सार है। एक, फर्स्ट प्राइज के अधिकारी वे हैं जिनकी निम्नलिखित पांच बातें संपन्न होंगी। एक, फुल लाइट के ताजदारी। दूसरा, जैसे मस्तक में तिलक चमकता है वैसे भाई भाई की स्मृति, आत्मिक स्मृति की निशानी। तीसरा, नयनों में रूहानियत की चमक। पाँच, चौथा, होठों पर परिवार प्राप्ति, आत्मा और परमात्मा के महान मिलन की और सर्व प्राप्तियों की मुस्कान। पांचवा, चेहरे पर माता पिता और श्रेष्ठ परिवार से कल्प बाद मिलने के सुख की लाली। दूसरा पॉइंट, फर्स्ट व एयरकन्डीशन में आने का सहज साधन है। सिर्फ यह संकल्प रखो कि मैं अनादि आदि रियल रूप पवित्र आत्मा हूँ। किसको भी देखो उसको भी आदि अनादि पवित्र रूप देखो। अच्छा, ओम शांति।